अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आयशा और मेरे चैनल aaisha's cake delights में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे plum cake. मोस्टली इस केक की डिमांड christmas पर होती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाले नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। चलो तो फिर हम plum cake की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स और ऑरेंज जूस को लिया है। सभी ड्राई फ्रूट्स को मैंने 10-10 ग्राम मेजर करके लिया है।
आप
यहाँ पर कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने काजू, बादाम और खरबूजे के सीड्स, जिसे मगज बीज भी कहते हैं, टूटी फ्रूटी, चेरीज और कुछ ड्राई ग्रेप्स को भी मैंने यहाँ पर लिया है। और इस तरह से मैं सभी ड्राई फ्रूट्स को ऑरेंज जूस में ओवरनाइट के लिए फ्रिज में सोक करके रख रही हूँ। आप यहाँ पर तीन से चार घंटे तक भी भिगो कर रख सकते हैं।
हैं।
केक का second most important part caramel होता है। कैरेमल बनाने के लिए मैंने एक पैन में कप चीनी को इस तरह से स्प्रेड कर लिया है और स्लो गैस पे इस प्रोसेस को होने के लिए दस मिनट लग जाते हैं।
हाफ
और फिर इस तरह से हम इसे हिलाकर मेल्ट कर लेंगे। हाफ कप चीनी ली थी हमने, इसलिए यहाँ पर हम वन फोर्थ कप पानी को ऐड कर देंगे और पानी को ऐड करते वक्त हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। पानी को थोड़ा थोड़ा करके ऐड करें। पानी को अच्छी तरह से मिला ले और इसमें दो टेबलस्पून सॉल्टेड बटर को ऐड करें। अगर सॉल्टेड बटर ना हो तो आप एक चुटकी नमक ऐड कर ले। इस तरह से कैरेमल बनकर रेडी हो चुका है। इसे एक बाउल में निकाल ले। अब तक हमने जो वेट इंग्रेडिएंट्स तैयार किया है उन्हें इस तरह से आप टेबल पर देख सकते हैं। ड्राई इंग्रेडिएंट्स के लिए मैंने यहाँ पर दो कप मैदा लिया है, आधा कप पिसी हुई चीनी भी ली है। इस तरह के कुछ खड़े मसाले भी इस केक में डाले जाते हैं। सूखा हुआ अदरक, लौंग, इलायची और दालचीनी की इस तरह से पेस्ट कर ली है। मैदा चीनी के बाद हमने एक चम्मच यहाँ पर इस पाउडर को ऐड किया है। दो टेबलस्पून कोको पाउडर को भी ऐड कर रही हूँ। एक टेबलस्पून बेकिंग पाउडर और आधा टेबलस्पून बेकिंग सोडा को ऐड करेंगे और सभी इंग्रेडिएंट को इस तरह से छान लेंगे। छानने की वजह से सभी इंग्रेडिएंट मिक्स भी हो जाते हैं और केक अच्छी तरह से फूल जाता है। मैंने इसको दो बार इस तरह से छान लिया है। इस केक का और भी एक नाम है जिसे रम केक भी कहते हैं। हमने इसे ऑरेंज जूस में सोक किया है, पर ट्रेडिशनली इस केक को रम में सोक किया जाता है।
है।
दो कप मैदे के लिए हम एक कप चीनी लेते हैं, पर आधा कप चीनी की हमने यहाँ पर कैरेमल बना ली है।
है।
सभी इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करने के लिए हम यहाँ पर वेट इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर रहे हैं। इस केक को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप दूध का इस्तेमाल किया है, जिसमें से इस तरह से आधा कप पहले लेंगे और बाकी का आधा थोड़ा थोड़ा करके मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने आधा कप मेल्टेड बटर लिया है।
आधा
दूध और बटर को अच्छी तरह से मिक्स कर ले।
कुछ
ड्रॉप्स वेनिला एसेंस की भी ऐड करेंगे। अब इस तरह से वेट इंग्रेडिएंट्स में हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। ऐड करने के लिए हम फिर से इसे एक बार अच्छी तरह से छान लेंगे। इस तरह से ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छानने के बाद हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा कैरमल को ऐड करके इस तरह से कट एंड फोल्ड मेथड से इसे मिक्स कर लेंगे।
इस मेरे
मेरे बच्चों को टूटी फ्रूटी वगैरह जो चीज़ें थे वो पसंद नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पर दोनों चीज़ों को अलग अलग सोक किया था, पर गलती से मैंने वही चीज़ें पहले ऐड कर दी। आप सब ड्राई फ्रूट्स को एक साथ भी सोक करके रख सकते हैं।
सभी इंग्रेडिएंट्स को मिलाने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह से कंसिस्टेंसी होनी ज़रूरी है। केक मटेरियल शॉप पर इजीली इस तरह से प्लम केक के लिए मोल्ड मिल जाते हैं। इन टिन्स को टिश्यू या सूखे कपड़े की मदद से अच्छी तरह से साफ़ कर ले। इस तरह से गार्निशिंग करने के लिए हमने सभी ड्राई फ्रूट्स को इस पर इस तरह से अरेंज करके और बाकी का बचा हुआ बैटर मैंने इस तरह से दूसरे मोल्ड में ट्रांसफ़र करके इसे भी गार्निश कर दिया है। इसे हम 25 से 30 मिनट तक गैस पर कढ़ाई में बेक करेंगे। राउंड केक को बेक होने के लिए 35 से 40 मिनट का वक्त लगा है। राउंड केक को हमने 10 मिनट पहले बेक करने के लिए रख दिया था, इसलिए दोनों केक एक साथ रेडी हो चुके हैं। यहाँ पर मैंने वेट बताया है राउंड केक 570 ग्राम और ट्री केक लगभग 400 ग्राम तक का हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस तरह से इस केक को क्लीन रैप पेपर में पैक किया है।
केक को पैक करने से पहले इस अच्छी तरह से केक ठंडा होना ज़रूरी होता है।
इस तरह के डेकोरेशन फ्लावर्स मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं।
जिसे मैंने इस तरह से केक पर लगाया है। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।